तो hello friends, welcome back to my YouTube channel Idrisi Button Store. तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक ठाक से होंगे। फ़िलहाल कुछ मैंने Plants Shopping की है और मैं बताऊंगा मैंने कहां से कौन सा प्लांट लिया है मैंने और कितने रुपए का ये मुझको पड़ा है पौधा। तो फ़िलहाल प्लांट्स के नाम भी जानेंगे हम आज और जानेंगे इनको कब रिपोर्ट करना है, कैसे रिपोर्ट करना है, वो भी मैं आपको बता दूंगा। और बाकी देखिएगा आप प्लांट्स माशाल्लाह काफ़ी अच्छे और हेल्दी कंडीशन में है। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ, यह है बेगम बहार का पौधा। इसको किसी और नाम से भी मेरे ख्याल से जानते हैं, पर फ़िलहाल मुझे तो यही नाम मालूम है। तो ये है बेगम बहार। और बाकी इस पर बडें देखें माशाल्लाह काफ़ी सारी लगी हुई हैं, कलियां देखें। इतना हेल्दी पौधा मुझे जो है मिला, ये मैंने कहाँ से लिया है इसको मैं बता देता हूँ। इसकी जो पौधे की क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी शानदार लगी है। देखिएगा आप भी देखिएगा, बड़ा प्यारा पौधा है और बड़े अच्छे से इसमें फ्लावरिंग हुई है। एक चीज़ और है इस पौधे की ख़ास बात मुझे बहुत अच्छी लगी ये कि इस पौधे, इस फूल के खिले हुए लगभग सात दिन हो चुके हैं और अभी तक ये वैसे की वैसा ही है, खिला हुआ है। और माशाल्लाह बड़ा मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल एकदम से जैसे खिला और खिलने के बाद टूट गया या मुरझा गया या फिर जो है पत्तियां इसकी गिर गई, तो वो ये चीज़ इसके अंदर नहीं है। ये बड़ा मुझे अच्छी चीज़ लगी। अब जब ये ऐसे ही खिलते रहेंगे, जैसे कि रोज़ की वैरायटी नहीं होती है, आपने देखा होगा कि बंच में पाँच छः आती हैं और एक एक वन बाई वन खिलती रहती हैं। ऐसे ही ये अब खिलने के कगार पर है और ये वाली भी इससे थोड़ा कम है और ये और कम है, उससे नीचे वाली बिल्कुल ही कम है। देखिएगा इस तरीके से। तो ऐसे ही मुझे लगता है एक ब्रांच पे इस तरीके से ही खिलती होंगी। फ़िलहाल मैंने ये फर्स्ट टाइम मेरा एक्सपीरियंस है इसका बेगम बहार का, तो ये मैं आपको ज़्यादा नहीं बता सकता इसके बारे में। फ़िलहाल अब बात करेंगे इसकी कि इसको रिपोर्टिंग के लिए तो आप इसको जो है जैसे ही नर्सरी से लाएँ तो ये पुणे की मिट्टी है, पहले तो इसको आप अपने पास रखें कई दिन तक और फिर उसकी देखें, ये देखें रूट है मेरे ख्याल से इसकी क्या है वो हम बाद में देखेंगे। और जब भी आप इसको रिपोर्ट करें इस टाइम पर या कभी भी नर्सरी से लाके बड़े गमले के अंदर लगाने की कोशिश करें, तो आपसे मैं यही सलाह दूंगा कि आप इस तरीके से जो पौधे की मिट्टी है उसको बिल्कुल भी ना हटाएं, इसको उल्टा करके जैसे भी हो सके पॉसिबल ऐसे उंगली फांस करके और उल्टा करके इसको निकाल करके विद सॉइल इसको जो है आप बड़े साइज़ के गमले के अंदर लगा दें। वो मीडिया क्या है, आप किसी भी तरीके का मीडिया ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ यही वाला मीडिया यूज़ करेंगे लाल, या फिर आप गोबर की खाद वाला भी कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फर्टिलाइज़र अप्लाई नहीं करना बिल्कुल भी, बस इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। गोबर की खाद आप ले सकते हैं, है वो फर्टिलाइज़र ही, पर वो ऑर्गेनिक होता है, बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं देता है, बहुत ज़्यादा क्या नुकसान देता ही नहीं है, बहुत रेयर केसेस में उसका साइड इफ़ेक्ट होता है। फ़िलहाल ये है बेगम बहार। इसको जो कीमत है, इसकी कीमत मैं बता देता हूँ, ये आपको लगभग मैंने नर्सरी विज़िट की थी जो कि आलम नर्सरी करके शाहजहाँपुर की है। वहाँ पर मुझे अभी इसका याद नहीं आ रहा है प्राइस। फ़िलहाल आप जो है देख लीजिएगा अगर आप उस वीडियो में या फिर जो है ये मेरे ख्याल से अराउंड दो सौ रुपये के समथिंग ही था शायद इस पौधे की कीमत। तो ये मुझे अच्छा लगा और बाकी इसके पैसे उन्होंने मुझसे नहीं लिए, एज ए गिफ्ट समझिएगा ये आलम भाई, आलम नर्सरी उमर भाई की तरफ से। तो उमर भाई के लिए आ, मैं शुक्रिया करना चाहूँगा उमर भाई का। तो उन्होंने मुझसे पैसे नहीं लिए इसके पौधे के, हालांकि मैंने कोशिश की उन्हें देने की पैसे, पर उन्होंने नहीं लिए। तो ये तो मेरा पौधा है इस तरीके से, तो मैं इसे एज ए गिफ्ट समझ करके ही ले करके आऊँगा और इसे अच्छे से इसको लगाऊंगा भी, ताकि ये अच्छे से और भी सर्वाइव हो सके। ये है मेरा बेगम बहार का पौधा, इसकी डिटेल तो रही है और बाकी आप डिटेल वीडियो में जाइए। उमर भाई की नर्सरी जो आलम नर्सरी हमने पिछली बार विज़िट की है, उसका लिंक आई बटन पे आपको मिल जाएगा, आप देखिएगा और काफ़ी अच्छे और रीज़नेबल प्राइस वहाँ मिल जाएंगे। अब आते हैं, हम चलते हैं दूसरे पौधों की तरफ। आपको ये वेरीगेशन वाले पौधे जो दिख रहे होंगे ये फाइकस के पौधे हैं। ये फाइकस के पौधे कैसे हैं, अब आप ये सोच रहे होंगे ये फाइकस कैसा, मतलब जो है बहुत से लोगों के पास होगा भी, ऐसा नहीं है मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सिर्फ मेरे ही पास है ये, बहुत से लोगों के पास होगा, बहुत से लोगों के पास नहीं है। ये मैं हैंगिंग बास्केट में लगाने के लिए लेकर के आया था और हैंगिंग बास्केट भी लाया हूँ मैं, वो भी मैं आपको दिखा दूँगा अभी। तो इसकी जो है हैंगिंग के लिए इसको अच्छा रहता है लगाना। तो ये मुझे शायद मेरे ख्याल से ये दो सौ रुपये के करीब का शायद इम्प्लांट नर्सरी में है और या एक सौ अस्सी रुपये का समथिंग, इतने ही रुपए का है। फ़िलहाल मैं इसको लेकर के आया था बार्गेनिंग करके वन फिफ्टी रुपीज़ में, तो ये मेरे थोड़ा सा डिस्काउंट कर देते हैं मुझे, हालांकि आमिर भाई, और बाकी उस पर डिस्काउंट होता नहीं है नर्सरी के अंदर, इम्प्लांट के अंदर। बाकी आप जाइएगा आपको एक्सपीरियंस इस चीज़ का मिल जाएगा। तो इसको मैं लगाऊंगा इन हैंगिंग बास्केट के अंदर। ये हैंगिंग बास्केट जो है आपको थर्टी फाइव रुपीज़ की मिल जाएगी। ये वाली देखिएगा, छोटे साइज़ की है, थोड़ी सी मेरे ख्याल से छः इंच के करीब की होगी, ये देखिएगा। तो इसके हिसाब से ये ठीक है। ये देखिएगा, इसके हिसाब से जब मैं इसमें लगाऊंगा तो ये बढ़िया लगेगा। ये हैंगिंग है, दो हैंगिंग, दो आ, आ, मैं जो है ये फाइकस लेकर के आया हूँ। बाकी ये इम्प्लांट नर्सरी पे आपको मिल जाएगा, जो कि स्थित है अपनी बरेली में सर्किट हाउस चौराहे पर, आ, रामपुर गार्डन के अंदर। और ये वाली जो स्थित है नर्सरी आलम नर्सरी, ये शाहजहाँपुर के अंदर है। जो भी लोग शाहजहाँपुर के आसपास इर्द गिर्द के हैं वो यहाँ विज़िट कर सकते हैं। और लास्ट में मेरा ये पौधा रहा, इसकी भी मैं बताऊंगा आपको डिटेल। मुझे काफ़ी प्यारा सा लगा, इसकी कोटेक भी माशाल्लाह बढ़िया है और पौधा भी थोड़ा सा बुशी है ऊपर से, तो मैं इसलिए इसको मैच्योर था, इसलिए मैंने इसको परचेज़ किया। काफ़ी समय से मैं तलाश में था कि ऐसे ही बिल्कुल एकदम से भरा भरा सा और अच्छा सा पौधा मिल जाए। तो इसकी जो कीमत है वो है, देखिएगा यहाँ पर इनके, आप कभी भी अगर इम्प्लांट नर्सरी में गए हैं तो वहाँ आपको मिले होंगे इस तरीके के टैग। तो ये देखिएगा ये छः सौ रुपये का, ये हमें छः सौ रुपये का मिला है। इसमें मैंने बार्गेनिंग की थी तो छोटा मोटा मतलब जो है आ, उन्होंने थोड़ा सा बार्गेनिंग कर दी थी, मतलब डिस्काउंट कर दिया था। मैंने बार्गेनिंग की जब तो, तो बस यही रहता है। बाकी आप अच्छी तरीके से वाकिफ़ हैं कि इसमें बार्गेनिंग बिल्कुल भी नहीं करते हैं वो किसी भी तरीके के पौधे के अंदर। तो ये मेरी एक छोटी सी शॉपिंग थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। अगर आपको इसमें कुछ भी आ, आ, पार्ट मिस लगा हो तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि मुझे जो बताने को रहेगा। बहरहाल मैंने आपको बता दिया। और इसको जो लगाना है आप जो है कोको पीट के अंदर लगाएंगे, क्योंकि हैंगिंग बास्केट में कभी भी आप लगाएंगे राइस हस्क, कोको पीट और बस ये दो चीज़ें ले लें या फिर कोको चिप्स ले लें तो वो भी अच्छा रहेगा। तो इस तरीके की मीडिया, ये लाइट मीडिया इसमें लगने वाली है। और ये रही, इसके लिए आप देख सकते हैं इसमें ऑलरेडी ही कोको पीट में ये लगा हुआ है, देखें इस तरीके से। और इसकी रूट भी काफ़ी अच्छे से डेवलप है, ये देखिएगा। ये सारा कोकोपीट के अंदर लगा हुआ होता है। और ये मेरे ख्याल से जो भी है छोटा मोटा अगर कुछ है तो ये पता नहीं क्या, ये डीएपी है, कुछ खाद वाद वगैरह होगी, पर कुछ नहीं है। आ, बाकी ये देखिएगा, तो इसे आप कोकोपीट के अंदर ही लगा दीजिए। काफ़ी हार्डी प्लांट होता है ये, और बस पानी ज़्यादा ना भराना, जैसे किसी भी तरीके के आप प्लांट कितना भी हार्डी हो, अगर उससे पानी मिलता रहेगा, भर भर के पानी मिलता रहेगा, तो एक समय वो आएगा कि आपके पेड़ की जो जड़ें हैं पौधे की वो गलना शुरू हो जाएंगी। कितना भी हार्डी प्लांट है फिर भी वो गलना शुरू हो जाएगा। तो इस चीज़ का आपको बिल्कुल ही ध्यान रखना है और इस तरीके से आपको लगाना है। और मेरे पास अब रखा हुआ है। बहुत से लोग बोलते हैं कि आप फंगिसाइड लगा दो, तो आप फंगिसाइड का स्प्रे कर दीजिए, कोई गलत बात नहीं है, वो अच्छी चीज़ है। हालांकि मैंने भी आज इसमें जो है आ, नीम ऑयल का स्प्रे कर दिया था। मैंने आज अपने सारे रोज़ प्लांट के अंदर नीम ऑयल का स्प्रे किया है, तो मैंने इन पे भी कर दिया। मैं सादा, जैसे मैं आपको बताता हूँ, जो मैं फर्टिलाइज़र यूज़ करता हूँ तो वो फर्टिलाइज़र मैं सारे के सारे जितने भी मेरे पौधे हैं, हर तरीके के इंडोर आउटडोर और जो धूप में रखे हुए हैं और जो छाया में रखे हुए हैं, सारे के सारे में मैं वो अप्लाई कर देता हूँ। एक सा फर्टिलाइज़र देता हूँ मैं, कोई भी अलग से या फिर कोई भी स्पेशल फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करता हूँ। बाकी ये मेरा छोटा सा शॉपिंग का वीडियो था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, और मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा और कोशिश रहेगी कि आपको अच्छी अच्छी नर्सरी एक्सप्लोर भी कराएं और कराएंगे भी, क्योंकि अब समय है गुलाब की बहुत अच्छी सी जो है बाहर आने वाली है। अब ठंड थोड़ी सी और बढ़ेगी तब हमारे बरेली के अंदर और भी गाड़ियाँ आएंगी, तब हम आपको दिखाएंगे। और कोशिश रहेगी कि कोई एक बंदा ऐसा हो जाए सेट के आपके लिए वो पौधे भेज भी सकें ऑनलाइन। तो उम्मीद करता हूँ आप बस जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब करके जो है हमें सपोर्ट करिएगा ताकि जो है हमारा मनोबल बढ़े। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुदा हाफिज़।